आप सभी को प्रणाम। Herbal remedies में आपका स्वागत है। साथियों, हमारे शरीर में कई वाइटल ऑर्गन होते हैं और अगर मैं एक घास की आज चर्चा करूं जो हमारे शरीर में मुख्य तीन वाइटल ऑर्गन Kidney, liver और heart, उन तीनों के रेमिडिएशन में विशेष भूमिका निभाते हैं। और इस घास को आप अगर देख लेंगे तो ज़रूर अपने गमलों में इसको लगाएंगे, संरक्षित करेंगे। इसको चांगेरी भी कहा गया है, येलो वुड सोरेल भी इसको कहा गया है और इसको Oxalis corniculata भी कहा गया है। यह Oxalidaceae family का है। इसके अंदर जो विभिन्न प्रकार के, इसके अंदर flavonoids, alkaloids, polyphenolic compounds, glycosides पाए जाते हैं। इसकी पत्तियां जो आप देख रहे हैं ये खट्टी होती हैं। अगर भूख ना लग रही हो, अपच की समस्या हो गई हो, इंडाइजेशन की समस्या हो, तो इन पत्तियों को पीस कर खाना चाहिए, बहुत टेस्टी लगती हैं। और ये पत्तियों का अगर सुरस निकाल के 10 से 12 एम एल पिया जाए तो पागलपन की भी दवाई यही है। जो पागलपन की या फिर ये कहें कि इंसेनिटी की जो समस्या है उससे ये निराकरण में हमारी सहायता करती है। क्यों करती होगी? इसके अंदर विटेक्सिन और आइटोविटेक्सिन नाम के दो केमिकल कंपाउंड पाए जाते हैं। ये न्यूरोप्रोटेक्टिव रोल होता है इनका, हमारे जो स्नायु तंत्र होता है उसको मजबूती देते हैं। इस प्रकार से ये जो पागलपन की जो समस्या है उससे कंट्रोल करने में सहायक हैं। इसके अंदर एंटी डायबिटिक यानी कि मधुमेह नाशक प्रॉपर्टीज़ भी इसकी पत्तियों के अंदर पाई जाती हैं। और आजकल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स के कारण लाइफस्टाइल में काफ़ी चेंज आ गया है, जिसके कारण एक न्यूरोलॉजिकल जो प्रॉब्लम है जिसको डिमेंशिया कहते हैं, जिसमें क्या होता है कि मेमोरी लॉस हो जाता है और आदमी का जो जजमेंटल कैपेसिटी है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो डिमेंशिया साथियों चार प्रकार का मेडिकली आइडेंटिफाइड है और चारों ही प्रकार के डिमेंशिया में ये अपना कार्य करता है, चाहे वो अल्जाइमर का डिमेंशिया हो या फ्रंटोटेम्पोरल डिमेंशिया हो, लेवी body डिमेंशिया हो या फिर वस्कुलर डिमेंशिया हो। चारों प्रकार के डिमेंशियाज में ये अपनी अच्छी भूमिका निभाता है, बहुत अच्छा कार्य करता है, मेमोरी लॉस को बचाता है, न्यूरोप्रोटेक्टिव इसका एक्शन होता है। इसके अलावा डिमेंशिया के लिए अगर आपको लेना है तो ये पूरे प्लांट का आप पंचांग ले लीजिए और पंचांग का क्वाथ बना के आप पीजिए।
और अगर ये क्या करता है, ये liver के डिटॉक्सिफिकेशन में हेल्प करता है, किडनी का फिल्ट्रेशन बढ़ा देता है, डायूरेटिक प्रॉपर्टी होती है। इसके अलावा जो heart की जो आर्टरीज़ होती हैं, जो वेन्स होती हैं, उसके अंदर जो वस्कुलर एंडोथीलियम जो सेल्स होती हैं, उसमें नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोडक्शन बढ़ा देता है और वैसोडाइलेशन एक्टिविटी भी अपनी शो करता है, heart को मजबूती भी देता है। आजकल क्या होता है कि अगर आप liver में अगर टॉक्सिन्स हैं तो स्किन के ऊपर वाइट पैचेस भी आ जाते हैं, जिसको श्वेत कुष्ठ कहते हैं। उसके निराकरण के लिए आप इस पत्तियों का पेस्ट बनाइए और त्वचा के ऊपर लगा दीजिए, बहुत अच्छा कार्य करता है। और धतूरा और जो अफीम होता है उसका एंटीडोट भी यही प्लांट है। इसका आप सुरस बनाइए और धतूरा या और जो अफीम होता है उसके सेवन के बाद जो साइड इफ़ेक्ट आते हैं उसके निराकरण के लिए भी इसका 10 से 15 एम एल जूस तीन तीन चार चार घंटे के अंतराल पर देना चाहिए। मित्रों, लेकिन ध्यान यहाँ पे एक बात का रखना है कि अगर किसी का ब्लड का एसिडिक पीएच है, जनरली ऐसा प्रोस्टेट कैंसर के पेशेंट में होता है, तो ऐसे पेशेंट्स को ये नहीं देना चाहिए, पेशेंट की स्थिति और ज़्यादा बिगड़ सकती है, इस बात का ध्यान रखें। बाकी ये एंटी डायबिटिक और ब्लड प्रेशर को कम करने वाला, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाला, liver का डिटॉक्सीफायर, heart को मजबूती देने वाला, किडनी के फिल्ट्रेशन को बढ़ाने वाला, शरीर के तीन वाइटल ऑर्गन को उनको मजबूती देने का कार्य, उनके रेमिडिएशन का कार्य करता है और पागलपन की अच्छी दवाई भी है। फिर मिलेंगे आप सभी से, फिर मिलेंगे आपसे एक नए प्लांट के साथ। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो Like, share और subscribe करना ना भूलिएगा। धन्यवाद। साथियों, जाते जाते एक बात और कहना चाहता हूँ, आपके क्षेत्र में अगर ये आपको घास दिखे तो आप इसको संरक्षित कीजिए और किस नाम से पुकारा जाता है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सूचनाओं का इकट्ठा करना, उनको संरक्षित करना बहुत आवश्यक है ताकि हम आने वाली जनरेशन को भी एक अच्छा मैसेज दे सकें। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।